हेलो बच्चों, कैसे हो? आपसे मैंने वादा किया था कि मैं आपको ENGLISH सिखाऊंगा और आज देखो फिर मैं आ गया हूँ आपको ENGLISH सिखाने के लिए। बच्चों मुझे पहले ये बताओ, इसमें से ऐसे कौन से बच्चे होंगे जो नहीं चाहते होंगे कि हमको ENGLISH आए? सबके सब चाहते हैं कि हमको ENGLISH आए और मैं जानता हूँ ENGLISH बोलने की ख्वाहिश हर एक को होती है। आपने बहुत सारे लोगों को देखा होगा बच्चों के भी ENGLISH बोलते हैं, फर-फर ENGLISH बोलते हैं और हमारी भी ख्वाहिश होती है कि भाई हम भी ENGLISH बोलें, लेकिन क्योंकि उनको देखकर हमें एहसास होता है कि भाई हम ENGLISH कैसा बोलें आज, लेकिन फिर भी हम कोशिश करेंगे यहाँ से कि भाई फर फर ENGLISH बोलने के लिए हमें क्या करना चाहिए। बच्चों आप मुझे बताओ, जैसा आप उर्दू ज़ुबान बोलते हैं, अ, हिंदी ज़ुबान बोलते हैं, तो क्या किसी आपको किसी, आ, किसी ने सिखाया है कि आपको बोलना? किसी ने भी नहीं, क्योंकि आपस में कंपनी होती है जिसके वजह से हम सीख लेते हैं। तो वैसे ही ENGLISH के लिए भी एक कंपनी चाहिए, यानी कि आपके फ्रेंड्स है, टूटी फूटी ENGLISH क्यों नहीं होती, बोल दो, कोई मसला नहीं है, आप बोल सकते हैं ENGLISH। मुझे गारंटी है अगर आपके इंटरेस्ट है आपको ENGLISH सीखने में तो बिल्कुल आप ENGLISH सीख सकेंगे। बच्चों जब कभी कोई ENGLISH बोलता है तो हम भी सोचते हैं कि हम भी ENGLISH बोले, लेकिन हम बोलने से डरते हैं। क्यों डरते हैं? हम सोचते हैं कि शायद हमसे गलती हो जाए, शायद सामने वाला कोई हम पर हंसे। बिल्कुल नहीं हंसेगा, क्योंकि आपने देखा होगा बहुत सारे क्रिकेट प्लेयर्स हैं, वो लोग शुरू में उनकी ENGLISH बराबर नहीं होती, बाद में वो आहिस्ता आहिस्ता इंटरव्यूज़ दे के, अ, कनेक्शंस होते होते ENGLISH के, वो क्या करते हैं आपस में से फ्लुएंसी आ जाती है ENGLISH में और फिर वो ENGLISH बोलना शुरू करते हैं। तो मैं भी मेरे ख्याल से ये सोचता हूँ कि भाई आप लोग अगर मेरा साथ दें, या मैं यहाँ से 7 से 8 वीडियो यहाँ पे बनाने वाला हूँ बिल्कुल सिंपल ENGLISH में, जैसा कि एकदम सादी, ऐसा नहीं है कि बस मैं पढ़ा दूंगा और आप सोचेंगे कि भाई बस हो रहा चलन दो, ऐसा नहीं। मैं चाह रहा हूँ कि भाई आप लोग भी मेरे साथ मेहनत करो और ये 7 से 8 वीडियो मैं बनाऊँगा, उसमें पूरी आपको बताऊँगा कि ENGLISH मेरे तजुर्बे के हिसाब से, मेरे एक्सपीरियंस के हिसाब से मैं आपको बताऊँगा कि ENGLISH बोलते कैसा है। मैं ये तो वादा नहीं कर रहा हूँ कि आप फ्रीली फट फट ENGLISH बोल देंगे जैसा बोलते हैं सब। मैं बोल रहा हूँ कि भाई आप जब तक मेहनत नहीं करोगे आप ENGLISH नहीं बोल पाओगे, इसलिए आपको ENGLISH बोलना है ये आप पहले ठान लो। फिर दूसरी बात ये ठानो कि ENGLISH कुछ मुश्किल नहीं होती है, बस हमको कहने की ज़रूरत होती है, मेहनत करने की ज़रूरत होती है। ऐसा नहीं है कि बस सामने वाला ENGLISH बोल रहा है और हम इम्प्रेस हो रहे हैं और बोल रहे हैं कि अरे भाई वो तो ENGLISH बोल रहा है। अरे आप भी कह सकते हैं, क्यों मुश्किल है? ऐसा कुछ मुश्किल नहीं है, बस तैयारी करो। क्या चाहिए बोलो ENGLISH के लिए? बस वोकेबलरी में कुछ ऐसे वर्ड्स चाहिए ENGLISH के जो आप उसको याद करें। सबसे पहला स्टेप बच्चों, सबसे पहला स्टेप आपको रीडिंग आना चाहिए। मैं डायरेक्ट आपको टेंसेस, प्रीपोजिशंस ये नहीं बोल रहा हूँ, मुझे पता है कि ये सिर्फ अभी फ़िलहाल की बात नहीं है। आपको सबसे पहले आपको रीडिंग आना चाहिए। रीडिंग कैसे आएगी? रीडिंग आएगी आपकी हैंडराइटिंग अच्छी होने के बाद। आप अगर लिखने में प्रैक्टिस में अगर आप इंटरेस्ट लोगे तो आपकी रीडिंग आएगी। रीडिंग आने के बाद आप वो जो वर्ड्स होते हैं किताब में आप देखेंगे, आप रीडिंग करते हो, वो वर्ड्स से आप क्या होंगे, बिल्कुल वाकिफ़ होंगे। आप उसके दिमाग में लेंगे हाँ ये वर्ड्स को ऐसा पढ़ते हैं। एक बार वो वर्ड पढ़े, इसके बाद आप जाएंगे वोकेबलरी की तरफ, यानी कि आपको मैं वर्ड्स दूंगा, वो वोकेबलरी आपने अच्छे से याद कर लेना है। उसके बाद मैं तीन फॉर्म्स दूंगा, वो तीनों फॉर्म अच्छे से याद करोगे तो हम उन वर्ड्स को हम क्या करेंगे, सेंटेंस बनाने के लिए यूज़ करेंगे। बिल्कुल इजी मेथड से बताऊंगा, कुछ भी हार्ड नहीं है। बस खाली आप लोग इंटरेस्ट लो और घर पे बैठे बैठे आराम से ENGLISH सीखो। आपको कोई हज़ारों रुपये बाहर डालकर स्पोकन ENGLISH के क्लासेस करने की ज़रूरत भी नहीं है। बस खाली आप मेरे वीडियोस को सात से आठ वीडियो आप देख लीजिए, बस समझ जाइए कि आपको ENGLISH आना चाहिए। तो करते हैं वादा कि आप बराबर पढ़ेंगे मेरे साथ, मेरे साथ मेहनत करोगे। यस, मुझे गारंटी है कि आप लोग करोगे, क्योंकि आप लोग सदा मुझसे फ़ोन कर कर यही बोलते हैं, मुझे मैसेजेस भेजते हैं कि सर हमको ENGLISH सिखाओ। हम बहुत सारे यूट्यूब पे हम देख रहे हैं चैनल, लेकिन हमारे को आइडिया नहीं आ रहा कि हम ENGLISH कैसे सीखना। वीडियो तो हो जा रहा, लेकिन हम वहीं खड़े के खड़े रह रहे हैं। तो हम आज से ये याद कर लेंगे, प्रॉमिस करेंगे एक दूसरे से कि हम ENGLISH सीखेंगे, ENGLISH बोल कर रहेंगे। ठीक है, तो बच्चों ENGLISH सीखना है तो मैं यहाँ से सात से आठ वीडियो अपलोड करूँगा। इसके लिए अगर आपने मेरे चैनल को अभी सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करो, क्योंकि अगला वीडियो जैसे ही मैं भेजूँगा तो फ़ौरन आप लोगों को इसकी लिंक पहले मिल जाए। समझ में आ गया? तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसके बाद के वीडियो से, how to learn English. Okay okay, thank you.